हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने YouTube channel M M B teaching point में आप सभी का स्वागत है। इस चैनल पर U P triple S C PET दो हज़ार बाईस और mukhya sevika की तैयारी मुख्य रूप से करवाई जाती है, जिसमें हम mukhya sevika का सिलेबस कंप्लीट करवा रहे हैं। ठीक है, सिलेबस कंप्लीट करवा रहे हैं। अगर से आप mukhya sevika की तैयारी कर रहे हैं तो सबसे पहले सिलेबस देखिएगा, क्योंकि सिलेबस देखेंगे तभी आप टॉपिक वाइज अच्छे से तैयारी कर पाएंगे। मैं टॉपिक वाइज सिलेबस कंप्लीट करवा रही हूँ। सिलेबस का डिस्कशन मैं की हूँ, प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिएगा। सिलेबस को टू पार्ट में डिवाइड किए हैं, जिसमें सोशियोलॉजी पार्ट, होम साइंस का पार्ट। होम साइंस का पार्ट ऑलमोस्ट हमारा ख़त्म होने वाला है। अभी हमारा जो टॉपिक नंबर एटीन चल रहा है, जिसका नाम है परामर्श। परामर्श की आवश्यकताएं क्यों होती हैं, नाम है उसका परामर्श। ठीक है, आज का टॉपिक है हमारा परामर्श एवं उसके लिए आवश्यक तकनीकी। परामर्श क्या होता है, इसको क्यों आ, सबसे पहले क्वेश्चन ये बनता है परामर्श क्या होता है। U P triple S C mukhya sevika में परामर्श को क्यों रखा गया है। देखिए, mukhya sevika का वर्क क्या होगा कि mukhya sevika का वर्क होगा लोगों की सेवा करना, यानी कि आंगनबाड़ी से रिलेटेड उन लोगों को बताना कैसे क्या करना है, कैसे क्या करना है, ये बताना है। तो उनको परामर्श कैसे देंगे वो, परामर्श मीन्स होता है सलाह देना। वो लोगों को कैसे सलाह देंगी, कैसे वो बताएंगी कि आप ये काम ऐसे कीजिए, उसको हैंडल करने के भी तजुर्बा होना चाहिए, क्योंकि कुछ लोग जो है मनमुटाव हो जाएगा कि ये हमको ऐसे कर रहे हैं, तो कैसे वो कंप्रोमाइज़ कर सकें, यही इसमें बताया जाएगा। ठीक है, तो चलिए, हाँ, इसके पहले आपको मैं एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन दे दूं। मेरी वीडियोज़ जो हैं यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहेंगी, जबकि नोट्स और पी डी एफ के लिए आपको वन नाइन्टी नाइन का पेमेंट करना पड़ेगा। जैसे ही आप पेमेंट करेंगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दी गई है, जैसे ही पेमेंट करेंगे आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, वहाँ पे सारे नोट्स और पी डी एफ प्रोवाइड किए जाते हैं। तो आज का टॉपिक है परामर्श। देखिए, मैं जितना भी पढ़ा रही हूँ ये पूरा सफिशियंट है यूपी पेट के लिए और बिल्कुल एक्यूरेट बता रही हूँ। आप इधर उधर मत मत भटकिए, क्योंकि सारे लोगों के पास जो है वो मैटर नहीं है, सिर्फ वो लोग उनका जो है डेकोरेशन अच्छा है, यही वजह है कि उन पे व्यूज़ आ रहा है। मेरे पास मैटर है, मैं आपको मैटर दे रही हूँ, डेफिनेटली आपका सिलेक्शन होने वाला है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं आज का परामर्श। परामर्श टॉपिक है। परामर्श का क्या अर्थ होता है, पहले अर्थ क्या है। परामर्श शब्द जो है अंग्रेजी के काउंसलिंग शब्द का हिंदी रूपांतरण है, जो लैटिन भाषा के काउंसलिंग, ये क्वेश्चन पूछ सकता है, काउंसलिंग से बना हुआ है, जिनका शाब्दिक अर्थ होता है सलाह लेना या परामर्श लेना, सलाह लेना या परामर्श लेना। क्लियर। परामर्श एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें परामर्श प्रार्थी, यानी कि परामर्श जो मांग रहा है, अपने से अधिक अनुभवी अपने से अधिक अनुभवी योग्य प्रशिक्षक व्यक्ति के पास जाकर पूछताछ विचार विमर्श, तर्क वितर्क तथा विचार विनिमय करता है। इस प्रक्रिया के उपरांत प्रार्थी समस्या समाधान योग्य होता है, जिसका अधिकतम विकास होता है और वह अपना निर्णय स्वयं ले सकने योग्य हो जाता है। इसमें क्या दिया है, इसमें दो लोग रहेंगे। पहला होगा परामर्श प्रार्थी यानी कि परामर्श मांगने वाला, दूसरा परामर्शदाता यानी कि परामर्श देने वाला। क्लियर। तो इसमें क्या बताया गया है, परामर्श का अर्थ होता है परामर्श लेना, परामर्श लेना या सलाह लेना। क्लियर, परामर्श लेना या सलाह लेना। दो व्यक्ति होते हैं, परामर्श प्रार्थी और परामर्श लेने दाता। परामर्श प्रार्थी जो होता है अपने से बड़े या अनुभवी लोगों से परामर्श मांगता है। जैसे हमको सपोज that हम एक स्टूडेंट हैं स्टूडेंट हैं सो हमको सब्जेक्ट चूज करने में या और किसी चीज़ में कठिनाई हो रही है, या हम किस फील्ड को किस स्ट्रीम को चूज करें तो ज़्यादा मेरा फ्यूचर अच्छा होगा। तो इससे क्या करते हैं, जो ज़्यादा अनुभवी लोग हैं या सेलेक्टेड लोग हैं उनसे हम पूछते हैं कि मैं कैसे क्या, मुझे प्लीज़ गाइड कीजिए, मैं ऐसा क्वेश्चन करती हूँ। तो उसी को क्या बोलते हैं, परामर्श बोलते हैं। क्लियर क्लियर हुआ बातें? ओके, then next क्या दिया है, इसके परिभाषा कुछ लोगों के अनुसार परिभाषा दे दिया है। पहला है जोन्स के अनुसार, ए जे जोन्स के अनुसार, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं आपके समझने के लिए कुछ डिफिनीशन लेकर आई हूँ। परामर्श एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके माध्यम से एक छात्र व्यवहार व्यवहारों के सीखने अथवा परिवर्तन करने और विशिष्ट लक्ष्यों को स्थापित करने में व्यावसायिक रूप से प्रशिक्षित व्यक्ति से व्यावसायिक रूप से प्रशिक्षित व्यक्ति से के साथ कार्य करता है, जिससे वह अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने की दिशा में दिशा में अधिकार रख सके। इसमें दिया है, इसमें क्या होता है, एक छात्र होता है वो अपने लिए गाइड मांगता है, गाइड मांगता है कि मैं किस तरह से काम करूं कि जैसे मैं जल्दी ही अपने गोल के अचीव कर लूं। वही होता है परामर्श। वो अपने लक्ष्य के लक्ष्य के दिशा में अधिकार प्राप्त कर सके, इसीलिए क्या करता है, वो परामर्श मांगता है, इसी को परामर्श कहते हैं। नेक्स्ट क्या दिया है, रूथ स्ट्रॉन्ग के अनुसार परामर्श प्रक्रिया समस्या समाधान का सम्मिलित प्रयास है। परामर्श प्रक्रिया जो है पर्टिकुलर, जाहिर सी बात है कोई समस्या रहेगा व्यक्ति को, प्रा, जो परामर्श प्रार्थी है उसके पास कोई समस्या रहेगा जिसका समाधान वो परामर्शदाता से चाहेगा। तो इसमें वही दिया है, परामर्श प्रक्रिया एक समस्या समाधान का सम्मिलित प्रयास है। क्लियर, ओके। नेक्स्ट दे दिया है, अब परामर्श के अंग कौन कौन से होते हैं, कौन कौन से अंग जो है परामर्श के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। देखिए दो चीज़ें होता है, एक अंग होता है और एक टाइप्स होते हैं या पार्ट होता है। एक अंग, अंग मीन्स पार्ट होता है और टाइप्स मीन्स प्रकार होता है। इसमें इसका दोनों में डिफरेंट क्या होता है, पार्ट जो होता है वो पार्ट है, it means जिस तरह से हमारे बॉडी के पार्ट है, हैंड हुआ, नोज हुआ, आइज़ हुआ, माउथ हुआ, तो हमारे बॉडी के पार्ट है। इन इनसे इनके बिना हमारे बॉडी की कल्पना नहीं की जा सकती है। अगर से एक की भी कमी है तो हमारी पूर्ण बॉडी नहीं मानी जाती है। उसी तरह से पार्ट मीन्स उसके अंग हैं, इनके बिना उसकी कल्पना नहीं की जा सकती। जब प्रकार का मतलब वो प्रकार है उनके, जैसे व्यक्ति के बहुत सारे प्रकार, कोई अच्छा कोई बुरा कोई भला, तो वो प्रकार हो गए। क्लियर। तो इसमें क्या दिया है, परामर्श के प्रकार, इसमें तीन बिंदु पर हाईलाइट किया गया है, तीन बिंदु पर हाई, वन सेकेंड, हाँ तीन बिंदु पर आधारित है। पहला है परामर्श का सर्वाधिक महत्वपूर्ण अंग जो है वो लक्ष्य निर्धारण करना, लक्ष्य का निर्धारण करना, यानी कि हमारा लक्ष्य क्या होना चाहिए, किसके लिए मैं परामर्श दूं, क्या कोई बातें हैं जिसके लिए मैं परामर्श दूं, तो वो लक्ष्य होना चाहिए आपका। लक्ष्यों का निर्धारण सेवार्थी के वातावरण एवं समाज को ध्यान में रखकर किया जाता है। सेवार्थी को रुचि आवश्यकता, मतलब जिसको जो लेना चाह रहा है उसके रुचि आवश्यकता को ध्यान में रखकर लक्ष्यों का निर्धारण किया जाता है। समाज के अंतर्गत सामाजिक मान्यताओं, मूल्यों, आदर्शों के अनुरूप लक्ष्यों का जो है लक्ष्यों को निर्धारित किया जाता है। यानी कि अगर से जैसे mukhya sevika है, यहाँ समाज दिया है सामाजिक मान्यताओं के अनुसार, जैसे अगर से mukhya sevika है, mukhya sevika जो एक शहर में रूल लागू कर सकती हैं वो गांव में जाकर लागू नहीं कर सकती हैं। अगर से वो गांव के लोगों को वहाँ के सामाजिक माहौल के अकॉर्डिंग, वहाँ के सामाजिक मूल्यों के आदर्श के अकॉर्डिंग, सपोज that वो ड्रेस पे उनका डिस्कशन है, ड्रेस पे वो जा रही हैं, अपना वो स्पीच दे रही हैं, mukhya sevika लोगों को सलाह दे रही हैं, तो वो वहाँ के सपोज that गाँव में जाकर बोल रही हैं कि आप ऐसा कीजिए, वही ड्रेस पहना कीजिए जो कंफर्टेबल हो। सपोज that जैसे गांव शहर में लड़कियां लोअर टी शर्ट पहनती हैं, जिस जीन्स टॉप पहनती हैं, ऐसे गांव में जाकर देंगे तो उनको लोग गाली देने लगेगा, लोग भगाने लगेगा कि आप भागिए, आप आ, उनके बात से एग्री नहीं होगा। तो इसका मतलब हमको अकॉर्डिंग टू सामाजिक माहौल, अकॉर्डिंग टू सामाजिक मूल्य आदर्श के अनुसार, समय एवं परिस्थिति के अनुसार हमको जो है परामर्श देनी चाहिए। बातें क्लियर हुआ? परामर्श जब भी देना चाहिए आपको अकॉर्डिंग टू समय, अकॉर्डिंग टू परिस्थिति, अकॉर्डिंग टू सामाजिक मूल्य के अनुसार हमको परामर्श देना चाहिए। क्लियर? तो यही इसमें बोला गया। और लक्ष्य निर्धारित होना चाहिए। इसमें क्या दे दिया है, परामर्श के अंग कौन कौन से, पहले तो गोल होना चाहिए, यानी कि हम किस किसके बारे में परामर्श दे रहे हैं। दूसरा सेवार्थी, हमारा लाभ किस, मतलब जो जो हम जिस पे दे रहे हैं, जिसको जो हम लक्ष्य निर्धारित करके अपना परामर्श दे रहे हैं उसके लाभार्थी कौन है, वो भी होना जरूरी है। दूसरा परामर्शदाता, तीसरा परामर्शदाता, लक्ष्य परामर्श सेवार्थी, लक्ष्य परामर्श सेवार्थी और परामर्शदाता। परामर्श सेवार्थी यानी परामर्श लाभार्थी। क्लियर? उसी को परामर्श प्रार्थी भी बोलेंगे। समझ में आ गया? ये आप अपने कॉपी में ऐसे ही नोट्स बनाते चलिएगा। क्लियर?
ओके, then next है परामर्श की विशेषताएं क्या क्या होनी चाहिए। पहला क्या दिया है, परामर्श एक व्यक्तिगत प्रक्रिया समूह है, सामूहिक प्रक्रिया नहीं। परामर्श में क्या होता है, परामर्श एक व्यक्तिगत प्रक्रिया है, यानी कि पर्टिकुलर एक व्यक्ति अपने से रिलेटेड, अपने प्रॉब्लम से रिलेटेड दूसरे से, अपने से अनुभवी व्यक्ति से जो है वो क्या करता है, मांगता है कि हमको ये सलाह दीजिए, मेरे साथ ऐसे ऐसे घटनाएं हो रही है, मैं क्या करूं आगे, ठीक है। तो ये व्यक्तिगत है, समूह सामूहिक आप परामर्श नहीं दे सकते हैं। तो ये क्या है, परामर्श एक व्यक्तिगत प्रक्रिया है, सामूहिक प्रक्रिया नहीं। ये लर्न कर लीजिए आप लोग। नेक्स्ट क्या है, परामर्श प्रक्रिया में केवल दो व्यक्तियों का संपर्क होता है, केवल दो व्यक्तियों का संपर्क होता है। आगे क्या दिया है, दो व्यक्तियों का संपर्क होता है। यदि दो या दो से अधिक व्यक्ति के मध्य विचार विमर्श विमर्श होता है तो वह परामर्श नहीं है। यदि दो या दो से अधिक व्यक्तियों के मध्य परामर्श होता है तो वो परामर्श नहीं कहलाता है, उसको क्या बोलते हैं, तब उसको निर्देशन बोलने लगते हैं। निर्देशन और परामर्श दोनों अलग अलग है। जब हम दो या दो से अधिक व्यक्तियों के साथ डिस्कशन करते हैं या विचार विमर्श करते हैं तो उसको निर्देशन बोलते हैं, ना कि परामर्श। तो इसके लिए पहला याद कीजिएगा, ये व्यक्तिगत प्रक्रिया है, सामूहिक प्रक्रिया नहीं है। सेकंड है, इसमें दो व्यक्तियों का होना जरूरी है, अगर से इससे ज़्यादा व्यक्ति है तो वो परामर्श नहीं कहलाएगा। क्लियर। नेक्स्ट क्या दिया है, परामर्श निर्देशन की एक विधि है। परामर्श जो है निर्देशन का एक पार्ट है, अतः यह निर्देशीय प्रक्रिया है। ये भी देख लीजिएगा, निर्देशीय प्रक्रिया है क्योंकि इसमें निर्देशित किया जाता है कि आप ऐसे करो। अगला दिया है, परामर्श में परामर्शदाता अपने निर्णय या विचार विचार परामर्श प्रार्थी पर लादता नहीं है। परामर्शदाता जो होता है अपने विचारों को परामर्श प्रार्थी पर लादता, यानी उस पर उन पे एक तरह बोझ की तरह से डालता नहीं है, बल्कि उनके अनुसार जो है परामर्श देता है। वो जैसे अगर से उनको रुचि है या आवश्यकता है तभी परामर्श देता है, अदरवाइज नहीं देता है। उन पे एक बोझ की तरह से लादता लादता नहीं है। क्लियर। ये हो गया हमारा विशेषताएं। तो विशेषताएं क्या क्या मैं बताई हूँ, पहले पहले इनके अंक बना बता देती हूँ। पहला क्या है, उनके लक्ष्य होने चाहिए। लक्ष्य के बाद जो है परामर्श प्रार्थी होना चाहिए, परामर्श दाता होना चाहिए। तीन लोगों का होना आवश्यक है। ये लोग नहीं रहेंगे तो परामर्श ही कैसा। परामर्श एक व्यक्तिगत, इसकी विशेषताएं बता रही हूँ। परामर्श एक व्यक्तिगत प्रक्रिया है, ना कि सामूहिक प्रक्रिया। परामर्श के लिए दो व्यक्तियों का होना जरूरी है, दो से अधिक व्यक्ति हैं तो परामर्श नहीं माना जाएगा। और परामर्श में जो होता है, इसमें व्यक्ति जो है, जो परामर्शदाता होता है, वो अपने बातों या विचारों को सामने वाले पर यानी कि परामर्श सेवार्थी पर लादता नहीं है, बल्कि उनके विचारों और अनुभव को सुन करके जो है परामर्श देता है। आगे क्या है, परामर्श के प्रकार। देखिए परामर्श बहुत प्रकार बहुत प्रकार के हो सकते हैं, क्योंकि हमारे लाइफ में बहुत सारी घटनाएं घटती हैं, तो बहुत वो नैदानिक परामर्श हो सकते हैं, मनोवैज्ञानिक मनोविज्ञान से रिलेटेड परामर्श हो सकते हैं, मनोचिकित्सीय यानी कि सपोज that मुझे ज्वर हो रहा है, दो तीन दिन से कंटिन्यू ज्वर हो रहा है, तो मैं particular specialist it means doctor से जाकर पूछती हूँ कि मैं इसके लिए क्या करूँ। हाँ, इसका एक सबसे बड़ा एग्जाम्पल डॉक्टर ही है। एक पेशेंट जो होता है वो डॉक्टर से ही सलाह लेने जाता है, परामर्श लेने जाता है। आप जब भी कोई स्टेटमेंट आता है, जैसे ट्रू फॉल्स करने को आता है ना, तो उसमें दिया रहता है डॉक्टर से सलाह ली या डॉक्टर से परामर्श, तो परामर्श सही होता है। तो डॉक्टर से पेशेंट जो होता है डॉक्टर से परामर्श लेने जाता है, डॉक्टर मुझे ये ये ऐसे ऐसे प्रॉब्लम है, मैंने मैं क्या करूँ, तो डॉक्टर अपने अकॉर्डिंग जो है रोग के अकॉर्डिंग जो है उनको परामर्श देते हैं। वो व्यक्तिगत होता है, वो उनको व्यक्तिगत जो है, व्यक्तिगत का मतलब दो व्यक्तियों के बीच के वो कन्वर्सेशन होता है, ज़्यादा व्यक्ति नहीं होते हैं। अगर से ज़्यादा व्यक्ति का देता है तो डॉक्टर जो देते हैं परामर्श वो तीसरा व्यक्ति सुनता है, उनके लिए होता नहीं, केवल वो सुनता है, वो पर्टिकुलर होता है पेशेंट के लिए। क्लियर? तो इसको आप इसी के माध्यम से समझिएगा। Clear? Doctor and patient. Clear? इसमें दिया है मनोवैज्ञानिक मनोचिकित्सीय परामर्श, फिर छात्र परामर्श, जैसे छात्र जीवन में कोई प्रॉब्लम हुआ कि मैं क्या करूं, कैसे क्या, क्या करूं, करियर में बहुत दिक्कतें हो रही हैं सब्जेक्ट चूज करने में या और कॉलेज जाने में, लोगों के साथ बैठने उठने में, तो ये छात्र परामर्श होता है, तो उसके लिए परामर्श लिया जाता है। नियोजन का नियोजन का मतलब कैसे लोगों के साथ नियोजन बनाया जाए, नियोजन बनाने में भी समस्याएं होती हैं ना, कुछ छात्र होते हैं नियोजन नहीं बना पाते हैं, तो उनके नियोजन बनाने के लिए परामर्श होता है। फिर वैवाहिक परामर्श, आजकल ये ट्रेंडिंग चल गया है, विवाह विवाह में होता है सामंजस्य नहीं बैठता है, तो लड़के क्या होते हैं अक्सर अपने फ्रेंड से सजेशन लेते हैं, लड़कों की ये आदत होती है, ठीक है, तो ये वैवाहिक परामर्श होता है। फिर व्यावसायिक परामर्श, कौन सा व्यवसाय चूज करें कि ज़्यादा सही होगा जीविका से रिलेटेड, मैं चप्पल की शॉप खोलूँ, शूज की शॉप खोलूँ या आ, किसी और चीज़ की शॉप खोलूँ, तो ये कपड़े की शॉप खोलूँ या कोई चाय, अब आजकल चाय की ट्रेंडिंग चली है, चाय एक बिजनेस हो गया है, चाय की शॉप खोल लूँ अच्छी खासी चलेगी, तो कौन सा व्यवसाय चूज करूँ, ये ये परामर्श लिया जाता है। निदेशात्मक परामर्श, निदेशात्मक परामर्श होते हैं, अनिर्देशात्मक परामर्श होते हैं, फिर समन्वित परामर्श होते हैं और संग्रहित परामर्श होते हैं। ये इतनी बातें क्लियर हो गई। आगे एक बार फिर से देख लीजिएगा। पहला क्या है, नैदानिक परामर्श, मनोवैज्ञानिक परामर्श, मनोचिकित्सीय, यानी कि जीवन में जितने भी प्रॉब्लम्स होते हैं सारे से रिलेटेड प्रॉब्लम परामर्श होते हैं। छात्र परामर्श हो गए, नियोजन परामर्श, वैवाहिक परामर्श, व्यवसायिक या जीविका परामर्श, निर्देशात्मक परामर्श, अनिर्देशात्मक परामर्श। निर्देशात्मक परामर्श इसमें क्या होता है, निर्देशात्मक परामर्श में जो होता है, इसमें जो आ, दाता होता है, परामर्शदाता होता है, वो वो परामर्श प्रार्थी के विचारों का उतना ज़्यादा वो नहीं करता, वो अपने अकॉर्डिंग बातें को बताते जाता है। अगर से प्रार्थी को अच्छा लग रहा है तो वो उसको एक्सेप्ट करे, अदरवाइज नेगलेक्ट कर दें। समझ में आया? कुछ लोग सपोज that ये छात्र जीवन में ही कुछ लोग परामर्श देते हैं ना, ये करो वो करो, ऐसे करो वैसे करो, तो हमको जो समझ में आता है हम करते हैं, अदरवाइज नेगलेक्ट कर देते हैं। तो ये निर्देशात्मक में ये होता है। अनिर्देशात्मक में क्या होता है, वो परामर्श प्रार्थी के अनुसार जो है परामर्शदाता उनको परामर्श देता है, जिसके जिसका एग्जाम्पल सबसे बड़ा डॉक्टर ले लीजिए। डॉक्टर पेशेंट को जो प्रॉब्लम है उसी के अनुसार जो है डॉक्टर उनको दवा देगा।
समन्वित संग्रहित प्रॉब्लम परामर्श, ये क्लियर हो गया I hope. अब परामर्श की आवश्यकता क्यों पड़ती है? ज़िंदगी जीने के लिए अनुभवी लोगों से सलाह लेनी ज़रूरत होती है की ज़रूरत होती है। इसमें पहला क्या दे दिया है कि आवश्यकता क्यों होती है। पहला दिया है परामर्श निर्देशन कार्यक्रम का एक महत्वपूर्ण अंग है। परामर्श के बिना विद्यालय से संबंधित निर्देशन कार्यक्रम को सुचारू रूप से संपन्न नहीं किया जा सकता है। ये पर्टिकुलर विद्यालय के संबंध में दिया है, जबकि हमको किसके संबंध में पढ़ना है, mukhya sevika के संबंध में पढ़ना है। तो जहाँ भी विद्यालय दिया है या छात्र दिया है तो वहाँ पे आप mukhya sevika लिख लीजिएगा, mukhya sevika और जिसकी सेवा करने जा रहे हैं वो व्यक्ति, यानी कि परामर्शदाता और परामर्श ग्राही, परामर्श लेने वाला। क्लियर, दो बातों को रखिएगा। इसमें क्या दिया है, परामर्श निर्देशन कार्यक्रम एक महत्वपूर्ण अंग है। परामर्श के बिना विद्यालय से संबंधित निर्देशात्मक कार्य सुचारू रूप से संपन्न नहीं किया जा सकता है। परामर्श व्यक्ति व्यक्ति की व्यक्तित्व, शैक्षणिक, व्यावसायिक तथा मनोवैज्ञानिक क्षेत्र से संबंधित समस्याओं को हल करने के लिए अत्यंत आवश्यक है। किसी भी व्यक्ति का, चाहे वो कोई भी समस्या हो, व्यक्ति व्यक्तिगत समस्या है, शैक्षिक समस्या है या व्यावसायिक समस्या है या मनोवैज्ञानिक समस्या है, उसको हल करने के लिए जो है ये परामर्श का होना बहुत ज़रूरी है। क्लियर। अब इसके स्तर क्या क्या होते हैं, ये हमको अच्छा मिल गया है नोट्स। स्तर देख लीजिए, औपचारिक परामर्श सेवा, सॉरी अनौपचारिक परामर्श सेवा, गैर विशेषज्ञ परामर्श सेवा और व्यावसायिक परामर्श सेवा। अनौपचारिक क्या होता है, देखिए mukhya sevika जो परामर्श देंगी ये औपचारिक होगा। पहले तो एक औपचारिक होता है, ये एक अनौपचारिक होता है, एक फॉर्मल होता है, एक इनफॉर्मल होता है। औपचारिक जो होता है, जो गवर्नमेंट के साइड से गवर्नमेंट के साइड से लीगल हो, गवर्नमेंट के साइड से अपॉइंटमेंट हो पर्टिकुलर उसी के लिए, तो उसको क्या बोलते हैं, लीगली बोलते हैं। It means औपचारिक बोलते हैं। जबकि अनौपचारिक में कोई व्यक्ति ऐसे वो सरकारी नहीं होता है, गैर सरकारी होता है, उसको कोई व्यक्ति ऐसे नियुक्त कर देता है कि आप ऐसे ऐसे काम कीजिए, ठीक है, तो वो अनौपचारिक हो गया। क्लियर। इसमें देखिए क्या दिया है, औपचारिक परामर्श क्या होता है, अनौपचारिक सॉरी अनौपचारिक परामर्श, यह परामर्श सामान्य सामान्यतः ऐसे व्यक्ति व्यक्तियों द्वारा दिया जाता है जिससे मिलकर बात की जाती है, जिससे मिलकर क्या की जाती है, बात की जाती है, और जो बातों को सम, समझ सकता है, भले ही वह व्यावसायिक रूप से आयोग्य अयोग्यता प्राप्त ना हो। सहानुभूति रखने वाला व्यक्ति चाचा, मामा, मित्र, सहकर्मी आदि हो सकते हैं। बातें समझ में आ गई। अनौपचारिक परामर्श सेवा वाला व्यक्ति क्या होता है, अनौपचारिक जो होता है वो अपना ज़्यादा करीबी होगा तभी वो परामर्श देगा, और औपचारिक जो होगा वो गवर्नमेंट के साइड से अपॉइंट किया गया होगा, गवर्नमेंट के साइड से वो नियुक्त किया गया होगा कि आप जाकर ये लोगों को ये बताइए, ये योजना आई है, ये ऐसे ऐसे ये योजनाएं आई हैं, इनसे ये लाभ होने वाला है, आप उनको बताइए अगर से किसी को ऐसे प्रॉब्लम हो। समझ में आया? तो उसको औपचारिक बोलेंगे। जबकि अनौपचारिक इस क्षेत्र में बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है।
औपचारिक पे ज़्यादा अनो सॉरी अनौपचारिक पे लोगों को बहुत ज़्यादा विश्वास होता है, क्योंकि अनौपचारिक परामर्श वही देगा जो अपना ज़्यादा करीबी होगा। इसमें जैसे चाचा चाचा चाची, मामा मामी, सहकर्मी इत्यादि आ जाएंगे, ठीक है। गैर विशेषज्ञ परामर्श, इसमें क्या होता है, या अन्य क्षेत्रों के विशेषज्ञ होते हैं, जैसे चिकित्सक हो, शिक्षक हो गए, डॉक्टर हो गए, वकील हो गए, धर्मगुरुओं द्वारा प्रदान की जाने वाली सहायता, जो अपने क्षेत्र में विशेषज्ञता के अतिरिक्त मनोवैज्ञानिक समस्याओं के समाधान भी करना चाहते हैं। वे लोगों की इन समस्या वे लोगों की इन समस्याओं से निपटने के लिए वैकल्पिक तरीके प्रदान करने का प्रयास करते हैं जिनका आ, सामना उन्हें अपने दैनिक जीवन में करना पड़ता है। ये इसमें क्या दिया है, गैर गैर विशेषज्ञ में ऐसे क्या होते हैं, ये ये पर्टिकुलर उस उस चीज़ में एक्सपर्ट होते हैं, वो अपने चीज़ों में एक्सपर्ट होते हैं और वो अपने दैनिक जीवन के अनुभवों के आधार पर व्यक्ति को बोलते हैं कि आप ऐसे ऐसे ज़िंदगी जीजिए, ज़िंदगी चलाइए, तभी जो है आप सुखी रह पाएंगे। वो अपने अनुभव के आधार पर बताते हैं। तो ये गैर विशेषज्ञ परामर्श हुआ। अब व्यावसायिक परामर्श, व्यावसायिक में क्या होता है, व्यावसायिक परामर्शदाता वे होते हैं जिन्होंने अपने परामर्श में विश्लेषण विशेष प्रशिक्षण लिया हो, अपने परामर्श में विशेष प्रशिक्षण लिया हो, अपने जिसके पास आवश्यक योग्यता हो। ये परामर्शदाता व्यक्ति के सामाजिक भावनाओं और व्यक्तिगत समस्याओं का समाधान करते हैं। परामर्श की प्रक्रिया को व्यावसायिक परामर्शदाता विभिन्न तकनीकों का प्रयोग करते हैं कर सकते हैं। आइए संक्षेप में इस पर चर्चा करते हैं, कौन कौन सी तकनीकों का प्रयोग कर सकते हैं। पहले दिया है, परामर्शदाता लेने के लिए किस प्रकार व्यवहार करता है, यह उपागम के तरीके और उसके द्वारा उपयोग की जाने वाली तकनीकों पर निर्भर करता है। इसमें क्या दिया है, परामर्शदाता जो है वो परामर्श लेने वाले, जो परामर्श ले रहा है उससे किस प्रकार का व्यवहार करते हैं, यह जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। पहला क्या इसमें दे दिया है, इसे निम्न निम्न तरी, तरीके से विभाजित किया गया है। पहला है निर्देशित, निदेशित परामर्शदाता केंद्रित परामर्श। निदेशित वही जो अभी हम ऊपर बताए हैं, निदेशित परामर्शदाता केंद्रित। इसमें क्या होता है, इसमें परामर्शदाता की मुख्य भूमिका होती है। परामर्श देने वाला जो होता है, जिन्हें परामर्श लेने वाले की समस्याएं के निदान के अनुरूप निर्णय लेने में हर संभव प्रयास करता है। अनिर्देशित में क्या होता है, अनिर्देशित में परामर्श, इसमें परामर्श की परामर्शदाता की भूमिका जो होता है अपेक्षाकृत निष्क्रिय होती है निष्क्रिय होती है। परामर्श लेने वाला व्यक्ति उपचार की प्रक्रिया में सक्रिय रूप से भाग लेता है। सहायता चाहने वाले व्यक्ति को परामर्श की सहायता से समस्या के मूल कारण समझने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। परामर्श लेने वाला व्यक्ति अंतिम निर्णय होता है लेने वाला व्यक्ति। इस प्रकार परामर्श लेने वाला, इसमें क्या दिया है मैं बता देती हूँ आपको। इसमें वही दिया गया है, ये दोनों इंपॉर्टेंट है सो मैं बता रही हूँ। निदेशात्मक में क्या होता है, जो परामर्श देने वाला व्यक्ति होता है उसको महत्वपूर्ण माना जाता है। समस्या जो जो समस्या होती है, समस्या का समाधान पर्टिकुलर उसी के विचारों पर निर्भर करती है, वो जैसा ही कहेगा वैसा ही किया जाता है निदेशात्मक में। जबकि अनिर्देशात्मक में क्या होता है, इसमें परामर्शग्राही परामर्शग्राही जो होता है वो इम्पोर्टेंट होता है।
उसको किस प्रकार की समस्या है, केवल परामर्शदाता उनको परामर्श देता है, वो अपने अनुसार जो है उसको सॉल्व करता है। बातें समझ में आ गई? जिस तरह से क्वेश्चन क्वेश्चन सपोज that किसी छात्र को कोई क्वेश्चन दे दिया गया है कि आप ये क्वेश्चन लगाओ, उसको टीचर्स ने क्वेश्चन बता दिए, टीचर्स क्वेश्चन बता दिए, टीचर क्वेश्चन उसको बता दिए, आप बच्चा ये क्वेश्चन ऐसे लगाइए, ठीक है। तो अब वो क्वेश्चन की जो समस्या है उसको विद्यार्थी अपने अनुसार जो है उसको सॉल्व करेगा, वो उस पर डिपेंड करता है। जैसे होमवर्क हुआ, होमवर्क दे देते हैं टीचर, होमवर्क दे देते हैं बच्चों को। अब बच्चा जो है पहले से बता दिए हैं, बच्चा अपने अनुसार अब करके ले आएगा, उस उस पर डिपेंड करता है। बातें क्लियर हो गई आप लोगों को? ओके, नेक्स्ट है संकलनात्मक परामर्श। इसमें क्या होता है, जो परामर्शदाता इस प्रकार के परामर्श के प्रयोग में पैरवी करते हैं, परामर्शदाता इस प्रकार के परामर्श के प्रयोग में पैरवी करते हैं। उनका विचार है कि निर्देशित अथवा अनिर्देशित परामर्श सतत काल के दो सिरे हैं। परामर्शदाता जो ऊपर बताए गए हैं बताए गए दोनों प्रकार के परामर्श के तरीकों से परिस्थिति, समस्या और सेवार्थी के स्वभाव के आधार पर आवश्यकता अनुसार उपयुक्त तकनीकों को समावेशित करना चाहता है। इसमें क्या करता है, वो परामर्श के लिए लोगों को पैरवी करता है, मतलब आप परामर्श मेरे से ले लीजिए, मैं ये परामर्श देता देना चाहता हूँ। ये पर्टिकुलर जो है ये सरकारी व्यक्ति जो सरकार की साइड से नियुक्त किए जाते हैं वो लोग अक्सर करते हैं। ओके
ओके, आज की वीडियो में बस इतना ही। और ये देख लीजिएगा आप लोग, इसमें भी वही दिया है किस तरह से तैयारी, उसकी विशेषताएं क्या होनी चाहिए, किस लिए दिया जाना चाहिए। और फिर इधर दे दिया है किसके लिए, mukhya sevika के लिए किस लिए आवश्यक है, तो पोषण से संबंधित जानकारी के देने के लिए, योजनाओं के बारे में सलाह देने, जैसे कोई बता रहा है या अन्य कोई सलाह हुआ, पर्सनली कोई सलाह हुआ। इसके बारे में एक मनोवैज्ञानिक का नाम है जिसका हार्डी और क्रो है, इन्होंने उसकी विशेषताएं बतलाई हैं, तो ये लर्न कर लीजिए। हार्डी और क्रो ये बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे मतलब उसी से रिलेटेड शिक्षा शास्त्री हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Okay, thank you for watching. Video पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।